Hello बच्चों, फाइनली आपका यहाँ पर रियल पेपर आ चुका है। इस बार आपका सेट पेपर ए होने वाला है आपका, और समय अवधि आपको ढाई घंटे की और पूर्णांक आपका साठ नंबर का रहने वाला है। Ardhvaarshik Mulyankan 2023-24 के पेपर अंग्रेजी द्वितीय भाषा कक्षा सात के पेपर का हम हल देखने वाले हैं। ये पक्का हंड्रेड परसेंट रियल पेपर होने वाला है। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा कि आपको रियल पेपर सबसे पहले मिल जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। आपको यहाँ पर यदि आपको नहीं पता है कि ये रियल है या फेक है तो आप हमारा पिछला पेपर देख सकते हैं गणित का, तो एक भी क्वेश्चन उसमें से बाहर नहीं गया था। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन आपको क्या करना है कि जितने भी यहाँ पर पेपर डलने वाले हैं सभी को आपको देख के जाना है, तो आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर लिखा है पहला question, what was the name of the horse trainer wife, यानी हॉर्स ट्रेनर की पत्नी का नाम क्या था? रानी, शांति, आशा या भोली? तो इसका सही हो जाएगा आंसर आपका शांति। अगला क्वेश्चन है, what did the Bhola get from the man in the exchange for his horse. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका आंसर सही, क्या मिला था उसके लाने, तो यहाँ पर आंसर दिख रहा होगा आपको। ठीक है, तो उसने क्या बदला था, यहाँ पर आंसर दिख रहा है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, the rainbow makes a bridge, तो ठीक है कहाँ से बनाता है यहाँ पर, तो इसका हो जाएगा option number B, from the earth to the sky. इसके बाद हमारा चौथा क्वेश्चन है, what is the comparative degree of the adjective high. तो कंपैरेटिव में क्या लगाते हैं, ई आर लगा लेते हैं, तो ये आपका ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। तो देखिए पहले का आपका था दूसरा, और दूसरे का था आपका पहला, तीसरे का दूसरा और चौथे का आपका पहला। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे बच्चों, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन लिखे हुए हैं, वही हमने पहले ही कर ली है इनको हल। तो देख लीजिए, ये इसका ये सही था, इसका ये, और इसमें बी, इसके बाद आपका ए, और ये लास्ट का पांचवा पढ़ना था, pick the odd bird out. तो इनमें से अलग चीज़ छांटनी है। तो यहाँ पर देखिए रिवर यानी पानी का, पॉन्ड यानी यानी पानी, और सी यानी समुद्र, इसका मतलब भी पानी में। तो ये हमारा है रोड, जहाँ पर पानी नहीं होता है। रटना नहीं है आपको, समझ लेना है ताकि आप पेपर में जाकर अच्छे से लिख सकें। तो देखिए यहाँ पर लिखा है शिप्स ऑन द सी, तो इसमें आपको भरना है सेल, क्या भरना है, sail, S A I L. इसके बाद भोला इज़ आ खाली स्थान, तो यहाँ पर हो जाएगा, इसमें भरना है आपको क्या, भोला क्या था, तो हॉर्स ट्रेनर, क्या था, हॉर्स ट्रेनर। इसके बाद है आपका आठवां, तो इस, इसमें हो जाएगा आपका, देखिए क्या लिखना है, तो यहाँ पर लिखा है Shubhra is pretty but her sister is then लगा है, तो इसमें क्या लगा लेंगे आप, प्रीटी की स्पेलिंग लिखेंगे P R E T I E R, prettier. ठीक है, तो ये इस वाले में भरना है हमें आठवें वाले में।
नौवें वाले में आपको क्या भरना है, देखिए यहाँ पर लिखा है सुपरलेटिव ऑफ ब्राइटेस्ट लिखा है, तो यहाँ पर ब्राइटेस्ट में से ई एस टी हटा लीजिए और ये हो जाएगी आपकी spelling B R I G H T bright. इसके बाद लास्ट है आपका दस का, लॉयन इज़ द यहाँ पर फॉरेस्ट, तो लॉयन क्या होता है, किंग, तो लॉयन इज़ द किंग. तो ये आंसर हो चुके हैं सभी के। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, तो देखिए पहले यहाँ पर देख लेते हैं किस प्रकार से आपकी कॉपी आने वाली है आपको। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको कॉपी मिलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छे से आपको भर लेना है इसको। इसके बाद यहाँ पर देखिए भरने हैं आपको आंसर, तो यहाँ पर इनके सभी के आपको आंसर दिख रहे होंगे। यहाँ पर कौन कौन सा ये सही विकल्प के आंसर दिख रहे होंगे यहाँ, और यहाँ पर आपके रिक्त स्थानों के आंसर दिख रहे होंगे आपको। तो किस प्रकार से भरने हैं आपको यहाँ पर देख लेना है। इसके बाद हमारे ये क्वेश्चन दिए गए हैं ग्यारह से, तो अब देखिए इनको, ये क्वेश्चन दिए हैं ग्यारह से सोलह तक, तो आइए इनको हल करते हैं, फिर नीचे देखते हैं अठारह तक के क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ लिखा where did Bhola go to sell the horse, whom did Bhola meet first, where do the boat sail, what do we call the bow that bridges rainbow. तो इनका हम आंसर देख लेते हैं। तो आइए यहाँ पर ये दिए गए हैं आंसर, तो ये रहे आंसर। ये क्वेश्चन हमारा ग्यारहवां है, इसका आंसर है। तो देखिए इसको देख लेते हैं, ये रहा where did Bhola go to sell the horse, तो इसका आंसर हो जाएगा Bhola went to sell the horse in the market. ये हमारा बारहवां क्वेश्चन था, whom did Bhola meet first, तो इसका हो जाएगा he met first a man with a donkey. Next question है तेरहवां, where do the boats sail, तो बोट की स्पेलिंग है बी ओ ए टी। इसके बाद इसका हो जाएगा boats sail on the river. अगला क्वेश्चन है what do we call the bow that bridges heaven, तो इसका हो जाएगा रेनबो। तो ये आपके क्वेश्चन चौदह तक के आंसर हैं। इसके बाद हम आगे देखते हैं, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर हमारा पंद्रह है, तो पंद्रह है देखते हैं, ये रहा। तो change the gender in the following sentences and rewrite. तो देखिए यहाँ पर आपको जेंडर चेंज करना है, जैसे यहाँ पर बॉय का, ठीक है, कौन से शब्द का, तो यहाँ बॉय और मदर का जेंडर चेंज करना है। तो बॉय का जेंडर होता है गर्ल उल्टा, और मदर का होता है उल्टा फादर, तो इसका गर्ल और इसका फादर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका ये, ये इसके बाद है ये वाला सोलहवां, make sentences using the adjective wise and tall. इन दो शब्दों से मिलकर आपको नए टेंस बनाने हैं, ठीक है, नए वाक्य बनाने हैं। तो यहाँ पर इनके आंसर देख लेते हैं, ये दिए गए हैं, तो ये दो आंसर दिए गए हैं। ये आपका राम इज़ वाइज मैन, यहाँ पर सनी इज़ टॉल बॉय। तो यहाँ पर ये दोनों आंसर है हमारे सोलहवें के, ये पहला और ये दूसरा।
अच्छे से लिख कर इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है आपका, तो यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं अगले सत्रह और अठारह, तो इनको देख लेते हैं क्या लिखा है सत्रह और अठारह में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है why did the horse trainer and his wife decided to sell the horse. इसके बाद है आपका find the rhyming words from the sentences given below and write. तो देखिए यहाँ पर आई लाइक टू बैग यहाँ पर लिखा है केक, तो केक का हमें बनाना है, ठीक है। तो केक का आपको क्या बनाना है, राइमिंग वर्ड। तो केक का क्या बन जाएगा, बेक, ठीक है। तो यहाँ पर बेक केक हो जाएगा और सेक भी लिख सकते हैं, एस ए के ई, ये हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे सिंग का लिखना है, तो सिंग और किंग है यहाँ पर। देखिए इसमें ये बैक और ये केक तो दोनों हो गए। यहाँ पर सिंग, यहाँ पर किंग और सिंग है दोनों। और लास्ट वाले में आपके कौन से, इसमें कैट और इसमें मैट, यही हमें छांटने थे इसमें से, ठीक है। तो आपको यही लिखना है। इसमें बैक और केक है राइमिंग वर्ड, इसमें किंग और सिंग है और लास्ट वाले में आपका कैट और मेट है। यही आपके यानी कि आंसर है। इसके बाद आपके यहाँ पर ये आंसर दिए गए हैं, तो अच्छे से कर लेना है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर है। इसके बाद आपके ये क्वेश्चन ये रहे, ये उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, तो इनको अच्छे से देख लेना है। ये रहे हमारे इनके आंसर। ये रहा क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर और ये रहा क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर। तो इनको अच्छे से लिख लीजिए और कंप्लीट कर लीजिए। शेष जो क्वेश्चन यहाँ पर बचते हैं उनको हम अगले वाले वीडियो में यहाँ पर आपका कवर करवा देंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं और इनको कंप्लीट कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।